साल 2017 में जब भारत सरकार ने किसान भाइयों की आमदनी को बढ़ाने के लिए अंग्रेजों द्वारा बनाए गए कानून को हटा दिया और बांस को फॉरेस्ट ट्री की श्रेणी से हटाकर घास की श्रेणी में डाल दिया।
Bamboo के बारे में यह अनुभव आया कि bamboo के बारे में काट कटिंग करने की परमिशन नहीं थी। मैंने एक दिन फॉरेस्ट सेक्रेटरी को पूछा कि bamboo ये ग्रास है कि ट्री है, तो उन्होंने कहा ग्रास है। तो मैंने फिर आगे उनको पूछा कि ग्रास काटने के लिए परमिशन की आवश्यकता है क्या? बोले नहीं है। मैंने बोला इतने सालों से आप bamboo काटने के लिए क्यों प्रोहिबिट करते हो? कि हमने bamboo को ग्रास मानकर तोड़ने की अनुमति दी। चाइना में bamboo की इकोनॉमी पचास हजार करोड़ की है। Bamboo से अचार बनता है, bamboo से कपड़ा बनता है, bamboo से फर्नीचर बनता है, bamboo कंस्ट्रक्शन में आता है, अगरबत्ती की काड़ियां बनती है, आइस-, आइसक्रीम, सब bamboo से कितनी चीजें होती है। और हमने ऐसी इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट का ऐसा एक्सट्रीम स्थिति पे चले गए कि bamboo नहीं तोड़ना।
इस नियम के हटने के कारण बांस को लगाना, काटना और बेचना एकदम आसान हो गया। यह निर्णय किसान भाइयों के लिए कितना सही है और किसान भाई इसका कितना लाभ उठा सकते हैं, जानेंगे इस वीडियो में आगे। नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel Creative Kisan में। आज हम इस वीडियो में एक एकड़ बांस की खेती का संपूर्ण विश्लेषण इन पांच पॉइंट्स के आधार पर करेंगे। नंबर वन, बांस की उन्नत किस्म। नंबर टू, लागत। नंबर थ्री, उत्पादन। नंबर फोर, आमदनी। नंबर फाइव, प्रॉफिट कितना हुआ। साथ ही वीडियो के अंत में जानेंगे कि बांस की फसल से मिलने वाले उत्पादन को हम कहां पर बेच सकते हैं, बांस की कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग किस तरह से कर सकते हैं और गवर्नमेंट बांस की फसल के ऊपर कितनी सब्सिडी देती है। यह सब जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो बिना समय नष्ट किए सबसे पहले जानते हैं कि बांस की भारत में कौन-कौन सी उन्नत किस्में हैं। भारत में बांस की 136 से भी अधिक किस्में हैं, पर जिन किस्मों की मार्केट में अच्छी डिमांड है और जिन्हें आप व्यावसायिक तौर पर लगा सकते हैं, वे तीन किस्में इस प्रकार है। Number one, Bambusa balcooa. Number two, Bambusa bamboos. Number three, Bambusa tulda. Bambusa tulda बांस की यह किस्म कम और ज्यादा दोनों तरह के तापमान को सहन कर सकती है। इसका उपयोग अगरबत्ती बनाने में, पेपर बनाने में और किचन के सामान बनाने में किया जाता है। बम्बूसा बालकोवा का उपयोग कंस्ट्रक्शन के काम में, बीज बनाने में और बोर्ड बनाने में किया जाता है। अभी मार्केट में सबसे ज्यादा डिमांड बम्बूसा बालकोवा, जिसे भीमा bamboo भी कहते हैं, और बम्बूसा टुल्डा की। तो आप इन दो किस्मों में से किसी भी एक किस्म का चुनाव कर सकते हैं। उचित किस्म के चुनाव के बाद में आते हैं हमारे दूसरे पॉइंट, लागत पर। एक एकड़ बांस की खेती में कितनी लागत आती है?
लागत निकालने से पहले अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक करें। हम इस वीडियो पर 1000 लाइक्स का टारगेट लेकर चलते हैं, तो फटाफट से वीडियो को लाइक करके टारगेट को कंप्लीट करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य। अगर आप बांस के पौधों का पौधारोपण 15 बाय 10 फीट का ग्राफ लेकर करते हैं, यानी कि एक लाइन से दूसरे लाइन के बीच की दूरी 15 फीट और एक पौधे से दूसरे पौधे के बीच की दूरी 10 फीट, तो एक एकड़ में तकरीबन 290 पौधे लगेंगे। हम 300 पौधे लेते हैं। वह बांस के एक पौधे का मूल्य सरकारी नर्सरी में हमें 20 रुपए से 50 रुपए के बीच में मिलता है, इसलिए हम इन दोनों का एवरेज 30 रुपए लेते हैं। इस तरह हमारा एक एकड़ बांस की खेती में पौधारोपण का खर्च आएगा 9000 रुपए। अगर आप बांस के पौधों का प्लांटेशन 15 बाय 15 फीट की दूरी पर करते तो एक एकड़ में 200 पौधे लगते और आपका पौधारोपण का खर्च आता 6000 रुपए। खेत की तैयारी का खर्च आएगा 4000 रुपए, पौधारोपण का खर्च आएगा 3000 रुपए व जैविक खाद का हमारा पहले साल की लागत आएगी 7000 रुपए। प्रति पौधा 5 से 10 केजी के आसपास में आपको जैविक खाद लगेगा। पौधे के अच्छे विकास के लिए और अच्छे उत्पादन के लिए हमारी पहले साल उर्वरक की लागत आएगी 15,000 से 20,000 रुपए के आसपास। हम 20,000 रुपए लेते हैं। उर्वरक में आने वाला हमारा खर्च पूरी तरह से निर्भर करता है कि आपकी मिट्टी की उपजाऊ क्षमता कितनी है। अगर आपकी मिट्टी की उपजाऊ क्षमता अच्छी है तो आपका उर्वरक में आने वाला खर्च कम आएगा और मिट्टी की उपजाऊ क्षमता कम है तो आपका उर्वरक का आने वाला खर्च 15,000 से 20,000 रुपए के बीच में प्रति साल आएगा। ड्रिप इरिगेशन सिस्टम की हमारी लागत आएगी पैंतीस हजार रुपए। इन सब खर्च को जोड़कर पहले साल एक एकड़ बांस की खेती की हमारी लागत आएगी अठहत्तर हजार रुपए। दूसरे साल हमारी सिर्फ खाद व उर्वरक की ही लागत आएगी जो कि आएगी बीस हजार रुपए। तीसरे साल भी हमारी लागत बीस हजार रुपए आएगी खाद व उर्वरक की, और चौथे साल भी हमारी लागत खाद व उर्वरक की ही आएगी जो कि आएगी बीस हजार रुपए। इस तरह से पहले साल से चौथे साल तक एक एकड़ बांस की खेती की हमारी टोटल लागत आएगी एक लाख अड़तीस हजार रुपए। चौथे साल के बाद में बांस की फसल में आपकी लागत और भी कम आएगी और हमने इसमें गवर्नमेंट की तरफ से जो सब्सिडी मिलती है उसको भी नहीं जोड़ा है और हमने निराई व गुड़ाई की लागत को भी इसमें नहीं जोड़ा। किस्म लागत के बाद में आते हैं हमारे तीसरे पॉइंट उत्पादन। एक एकड़ बांस की खेती से कितना उत्पादन होता है? बांस के पौधे से चार साल के बाद में उत्पादन मिलना शुरू होता है। वह चौथे साल एक बांस के पौधे से आपको पाँच से आठ कलम के बीच में मिलती है। हम मिनिमम पाँच कलम लेते हैं। हमने 300 पौधों का प्लांटेशन किया था। अगर इसमें से हमारे 250 पौधे भी स्वस्थ रहते और हमें सिर्फ 250 पौधों से उत्पादन मिलता है तो चौथे साल हमें एक एकड़ बांस की खेती से 1250 कलम मिलेगी। पांचवें साल एक बांस के पौधे से आपको सात से नौ कलम मिलेगी। हम सात कलम लेते हैं तो पांचवें साल हमारा एक एकड़ बांस की खेती से उत्पादन हुआ 1750 कलम। छठे साल हमें एक बांस के पौधे से मिनिमम आठ और मैक्सिमम बारह कलम के आसपास मिलती है, पर हम मिनिमम आठ कलम लेते हैं। इस तरह छठे साल हमारा एक एकड़ बांस की खेती से उत्पादन हुआ 2000 कलम। इस तरह जैसे जैसे आपके बांस के पौधे की उम्र होगी वैसे वैसे आपको बांस की फसल से मिलने वाला उत्पादन ज्यादा मिलेगा और आप एक बांस के पौधे से 40 से 50 साल तक उत्पादन ले सकते हैं और आपको बीच में बांस की फसल से सबसे अच्छा उत्पादन देखने को मिलेगा। लेकिन बांस की फसल से मिलने वाला उत्पादन हर किसान भाई का अलग-अलग होगा, क्योंकि जब दो बांस के पौधों से हमें एक जैसा उत्पादन नहीं मिल सकता है तो फिर दो किसान भाइयों का उत्पादन एक जैसा होना संभव नहीं है। पर हमने आपको समझाने के लिए चौथे साल बांस की फसल से उत्पादन लिया था 1250 कलम, पांचवें साल हमने बांस की फसल से उत्पादन लिया था 1750 कलम और छठे साल हमने बांस की फसल से उत्पादन लिया था 2000 कलम। किस्म लागत उत्पादन के बाद में आते हैं हमारे चौथे पॉइंट आमदनी। एक एकड़ बांस की खेती से कितनी आमदनी होती है? बांस की फसल से हमें चार सालों के बाद आमदनी देखने को मिलती है। तब तक हमारी सिर्फ बांस की खेती में लागत ही आती है। हाँ, इस बीच आप खाली पड़ी जगह पर सहचर फसलें बोकर आमदनी कर सकते हैं। इस तरह से आपका पैसे का रोटेशन होता रहेगा और उस बीच में जो आपको आमदनी मिलती है उसे आप बांस की फसल में लगा सकते हैं। बांस की एक कलम मार्केट में थोक में तीस रुपए से लेकर साठ रुपए के बीच में बिकती है। यह पूरी तरह से निर्भर करता है आपकी बांस की साइज के ऊपर, आपने बांस की कौन सी किस्म का चुनाव किया है और आपके बांस की ऊंचाई कितनी। इसलिए हम इन दोनों का एवरेज पैंतालीस रुपए लेते हैं। हमारा उत्पादन हुआ था 1250 कलम और एक कलम का हमने मूल्य लिया है पैंतालीस रुपए। इस तरह चौथे साल आमदनी हुई छप्पन हजार दो सौ पचास रुपए, यानी कि चौथे साल हमारी एक एकड़ बांस की खेती से आमदनी हुई छप्पन हजार दो सौ पचास रुपए। पांचवें साल हमारा उत्पादन हुआ था 1750 कलम और एक कलम का मूल्य हमने पैंतालीस रुपए लिया है। इस तरह पांचवें साल आमदनी हुई अठहत्तर हजार सात सौ पचास रुपए, यानी कि पांचवें साल हमारी एक एकड़ बांस की खेती से आमदनी हुई अठहत्तर हजार सात सौ पचास रुपए। छठे साल हमारा उत्पादन हुआ था 2000 कलम और हमने एक कलम का मूल्य पैंतालीस रुपए लिया है। इस तरह छठे साल एक एकड़ बांस की खेती से हमारी आमदनी हुई नब्बे हजार रुपए। बांस की फसल में हमें सबसे अच्छा उत्पादन सातवें साल से मिलना शुरू होता है और सातवें साल आप बांस की फसल से डेढ़ लाख से लेकर दो लाख रुपए तक की आमदनी कर सकते हैं। जैसे जैसे साल दर साल आपको बांस की फसल से मिलने वाला उत्पादन बढ़ेगा, वैसे वैसे आपकी बांस की फसल से मिलने वाली आमदनी भी बढ़ेगी और आप एक एकड़ बांस की खेती से दो लाख रुपए प्रति साल बड़ी आसानी से कमा सकते हैं। आते हैं हमारे लास्ट पॉइंट प्रॉफिट के ऊपर। प्रॉफिट निकालने के लिए हम सिंपल कुल आमदनी में से लागत को घटा देंगे तो जो आंकड़ा हमें मिलेगा यह हमारा प्रॉफिट रहेगा। पर हमें चौथे साल बांस की फसल से आमदनी हुई थी छप्पन हजार दो सौ पचास रुपए और चार सालों तक की हमारी लागत आई थी एक लाख अड़तीस हजार रुपए। इस तरह चौथे साल हमारा घाटा हुआ इक्यासी हजार सात सौ पचास रुपए। पांचवें साल हमारी एक एकड़ बांस की खेती से आमदनी हुई थी अठहत्तर हजार सात सौ पचास रुपए और पांचवें साल हमारी लागत आई थी बीस हजार रुपए। इस तरह पांचवें साल हमारा प्रॉफिट रहा अट्ठावन हजार सात सौ पचास रुपए। छठे साल हमारी बांस की फसल से आमदनी हुई थी नब्बे हजार रुपए और हमारी लागत आई थी बीस हजार रुपए। इस तरह छठे साल हमारा प्रॉफिट रहा सत्तर हजार रुपए। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा हर साल बांस की फसल से मिलने वाला प्रॉफिट बढ़ रहा है और सातवें साल आपको एक एकड़ बांस की खेती से एक से डेढ़ लाख रुपए तक का प्रॉफिट बड़ी आसानी से मिल जाए। वीडियो के अंत में सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट पर चर्चा करते हैं कि हम बांस की फसल से मिलने वाले उत्पादन को कहां पर बेच सकते हैं। कई कंपनियां हैं जो आपसे बांस की कलम को खरीद सकती है। उन्हीं में से एक कंपनी है Artison Agrotech प्राइवेट लिमिटेड, जो कि मध्य प्रदेश के देवास शहर में स्थित है। आप इस कंपनी से कांटेक्ट करके बांस की फसल से मिलने वाले उत्पादन को बेच सकते हैं। इस कंपनी की डिटेल और Facebook Page की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, साथ ही मैं नंबर भी डाल दूंगा, तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर कॉल करके आप इनसे बात कर सकते हैं कि यह आपके बांस खरीदेंगे या नहीं। इसके अलावा मैं दो और कंपनियों के नंबर भी आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप वहां पर जाकर चेक करके इन कंपनी से बात करके अपने बांस की फसल से मिलने वाले उत्पादन को बेच सकते हैं। साथ ही साथ ये कंपनी बांस की कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग भी करती है, जो कि बाईबैक एग्रीमेंट के साथ में करती है, यानी कि ये आपको पौधों से लेकर हर वो मदद संभव करेंगे और जब आपकी बांस की फसल से आपको उत्पादन मिलेगा तब ये आपके खेत से ही बांस की फसल से मिलने वाले उत्पादन को लेकर जाएंगे और आपको उसका मुनाफा देंगे। अब हम बात करते हैं कि गवर्नमेंट की तरफ से हम सब्सिडी किस तरह से ले सकते हैं। नेशनल bamboo मिशन के तहत भारत में अभी टोटल तेईस राज्य आते हैं, तो इन तेईस राज्य के किसान भाई गवर्नमेंट की तरफ से मिलने वाली सब्सिडी का लाभ उठा सकते हैं। इस मिशन के तहत आप सरकारी नर्सरी से जाकर बांस के पौधे ले सकते हैं और गवर्नमेंट आपको प्रति पौधा एक सौ बीस रुपए की सब्सिडी देती है। अब सवाल आता है कि आप गवर्नमेंट की तरफ से मिलने वाली सब्सिडी का लाभ किस तरह से उठा सकते हैं।
तो आप अपने एरिया के किसी भी कृषि अनुसंधान केंद्र में जाकर इस बारे में बातचीत कर सकते हैं। गवर्नमेंट की तरफ से हर एक जिले में एक नोडल ऑफिसर नियुक्त किया है, तो आप अपने एरिया के नोडल ऑफिसर से बात करके गवर्नमेंट की तरफ से मिलने वाली सब्सिडी का लाभ उठा सकते हैं। इस वीडियो के माध्यम से आपने जाना कि बांस की फसल में हमारी कितनी लागत आती है और हम कितना मुनाफा या आमदनी ले सकते हैं। तो अगर आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब अवश्य करें। अगर आपके बांस की फसल से जुड़े हुए कोई भी सवाल तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। धन्यवाद किसान भाइयों, जय जवान जय किसान।